Hello friends, welcome to our channel Effective Study. आज हम आज के टॉपिक में हम पढ़ेंगे अनुपात के प्रकार, यानी कि अनुपात या Ratio जो होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं और एग्जाम में उनकी इंपॉर्टेंस क्या है। तो ये जो टॉपिक है वो बिल्कुल बेसिक है लेकिन इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से, इसलिए आप ये पूरा वीडियो अंत तक जरूर देखें। तो इसमें हम सबसे पहले समझेंगे कि बेसिक अनुपात क्या होता है और समानुपात क्या होता है। तो सबसे पहले वही चीज समझ लीजिए कि अनुपात और समानुपात क्या होता है। जैसे कि मान लीजिए उदाहरण के तौर पे आपको दिया गया है x अनुपात y समानुपात a अनुपात b। तो ये जो चार बिंदी हैं वो समानुपात का चिन्ह होता है और ये दो बिंदी हैं वो अनुपात का चिन्ह होता है। इतना तो आपको सबको पता ही होगा। तो दोस्त ये तो बिल्कुल बेसिक है। इसके आगे देखें हम, जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो अनुपात को हम हमेशा बटे में चेंज करते हैं, यानी कि x अनुपात y को हम क्या लिख सकते हैं, x बटा y लिख सकते हैं, और समानुपात को हम बराबर करेंगे तो सेम वही फिर अनुपात है यहाँ पर, तो यहाँ भी बटे हो जाएगा। तो ये तो नॉर्मल सी चीजें थी, आपको मालूम होगी। तो यहाँ से हमने समझ लिया ये अनुपात क्या होता है और समानुपात क्या होता है, दोनों को साथ ही साथ हम सॉल्व कैसे करते हैं। अनुपात है तो बटे लगाएंगे और समानुपात है वहां तो बराबर का चिन्ह लगाएंगे। इस तरह से आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके यहाँ सॉल्व कर सकती हैं। चार वैल्यू आपको दी गई हैं, चारों में से तीन आपको एग्जाम में दी जाएंगी, एक आपसे पूछी जाएगी तो आप सॉल्व कर लेंगे। जैसे कि उदाहरण के तौर पर क्वेश्चन किस प्रकार के आते हैं इसमें वो समझेंगे हम। जैसे कि आपको दे दिया गया दो अनुपात तीन समानुपात x अनुपात फाइव, तो x की वैल्यू आपसे पूछी गई है और ये यहां पर समानुपात ये अनुपात। तो सॉल्व कैसे करेंगे, अनुपात को बटे में समानुपात को बराबर, इस तरह से आप सॉल्व करेंगे। क्रॉस मल्टीप्लाई करके x की वैल्यू निकालेंगे तो क्या आ जाएगी, फाइव इंटू टू टेन और अपॉन में थ्री है ही, तो x की वैल्यू आपको मिल जाएगी टेन में थ्री का डिवाइड देने पर तीन सही एक बटा तीन, ठीक है ना। यह दशमलव में निकाल सकते हैं हम तीन दशमलव तीन तीन। तो सिंपल है इस तरह के सवाल को सॉल्व करना। चार वैल्यू में से तीन दी जाएगी, चौथी आपको पूछी जाएगी, आप आसानी से कर सकते हैं। अगला है एकांतरानुपात। तो एकांतरानुपात क्या होता है, जैसे कि आपको यहां दिया गया है x बटे y बराबर a बटा b, है ना। आप अनुपात में भी लिख सकते हैं इनको या बटे और बराबर में लिख सकते हैं। तो एकांतरानुपात नियम ये होता है कि एक का अंश दूसरे के हर के साथ हम इंटरचेंज कर दें, यानी कि इसको अगर मैं ऐसे लिख दूं x बटा a को यहां ले लेता हूं और y को यहां पहुंचा दूं y बटा b, तो x बटा a बराबर y बटा b हो गया। तो क्या हुआ, y और a ये दोनों क्या हो गए, आपस में इंटरचेंज हो गए, इन दोनों के स्थान बदल गए। इसी को कहते हैं हम एकांतरानुपात। हम x और b के स्थान भी बदल सकते हैं, दोनों के एक साथ भी बदल सकते हैं। तो इस तरह से अगर हम ऐसे क्रॉस में या ऐसे क्रॉस में अगर स्थान बदल दें संख्याओं का, तो उसी को हम कहते हैं एकांतरानुपात। अगला है वितत अनुपात। तो वितत अनुपात क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए तीन संख्याएं हैं आपको ए अनुपात बी अनुपात सी, तो इनको कहते हैं हम वितत अनुपात, यानी कि इसमें समानुपात नहीं आता, चार के बजाय केवल तीन संख्याएं आगे भी हो सकती हैं, अनुपात हम डी कह सकते हैं, अनुपात ई कह सकते हैं। तो जब समानुपात ना आए, अनुपात के बाद अनुपात आपसे चलता चला जाए, यहाँ कंटिन्यूस हो, तो इसी को हम कहते हैं वितत अनुपात। और इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो लिखा जाता है ए बटा बी, है ना, ए अनुपात बी को हम कैसे लिखेंगे, ए बटा बी, लेकिन आगे बी अनुपात सी है तो इसको हम बराबर करके लिख सकते हैं बी बटा सी, फिर सी बटा डी और डी बटा ई। इस तरह से हम कंटिन्यूस लिखेंगे। तो जब वितत क्रम में यानी कंटिन्यूस जब चलता जाता है तो उसी को हम कहते हैं वितत अनुपात। यहाँ पर पुनरावृत्ति होती है ये बीच वाली संख्या की, ए बटा बी यहाँ बटे में भी आ गया है ना, हर में आ गया और यहाँ अंश में आ गया बी बटा सी। तो इस तरह से इसको कहते हैं हम वितत अनुपात। अगला है व्युत्क्रमानुपात। तो व्युत्क्रमानुपात में क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए आपको दिया गया x बटे वाई बराबर ए बटा बी, तो व्युत्क्रम होता है अपोजिट, यानी कि अगर मैं कहूं x का व्युत्क्रम क्या होगा तो x का व्युत्क्रम होता है एक बटा एक्स। संख्याएं जो है आपस में पलट जाती हैं, अंश और हर जो है वो एक दूसरे से इंटरचेंज हो जाती हैं। तो x बटा y का व्युत्क्रम हो जाएगा y बटा एक्स और a बटा b का व्युत्क्रम हो जाएगा b बटा a। तो इसी को हम कहते हैं व्युत्क्रमानुपात, यानी कि इस तरह से पलटने के बाद भी ये दोनों भिन्न क्या रहेंगी, आपस में बराबर रहेंगी। तो इसी नियम को कहते हैं हम, जब अंश और हर आपस में पलट जाएं तो उसको हम कहते हैं व्युत्क्रमानुपात। अगला है प्रथमानुपात। तो प्रथमानुपात क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए आपको चार संख्याएं दी गई हैं, x अनुपात y समानुपात a अनुपात b। अगर चार में से आपको तीन वैल्यू दे दी गई हैं और चौथी आपसे पूछी गई है, तो जो पहले स्थान पर है इसी को हम कहते हैं प्रथमानुपात। यहाँ पर अगर आपको x का मान निकालना है, इस पहली वाली संख्या का मान निकालना है, तो उसी को हम बोलेंगे प्रथमानुपात। और इसका मान कैसे निकालेंगे ये चीज हम देख चुके हैं। इसको लिखेंगे बटे में, समानुपात की जगह बराबर, फिर बटा, क्रॉस मल्टीप्लाई करके हम सॉल्व करेंगे। x का मान निकालना है तो x को इधर ही रखा रहने दीजिए, y इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ए वाई बटा बी, ये हो गया प्रथमानुपात, ठीक है ना। तो यहां से x का मान आ गया। ऐसे ही इन पे सवाल जो है एग्जाम में बहुत आती हैं। जैसे कि हम एक क्वेश्चन समझें उदाहरण के तौर पे, आपसे पूछा गया छह, आठ और पंद्रह का प्रथमानुपात निकालिए। तो अगर इसका आपको प्रथमानुपात निकालना है तो आप पहले स्थान पर कोई संख्या मानिए, क्योंकि तीन दी हैं, चार संख्याएं होती हैं टोटल। तो पहले स्थान पर आपने हमने मान लिया x, x का मान निकालेंगे प्रथमानुपात आ जाएगा। कैसे निकालेंगे, इसको मानेंगे x अनुपात छह समानुपात आठ अनुपात पंद्रह, इस तरह से मानेंगे, लिखेंगे x बटा छह बराबर आठ बटा पंद्रह। तो x का मान हो जाएगा आठ और छह का मल्टीप्लाई हम कर देंगे, पंद्रह का भाग दे देंगे। इसको सिंप्लीफाई करके हमको जो भी आंसर आएगा वो प्रथमानुपात निकल आएगा। तो मेथड आप यहाँ सीखिए, मेथड आपको समझ में आ गया। आपको क्वेश्चन कैसा बनता है, इस तरह से तीन संख्या देके आपसे बोलेंगे प्रथमानुपात, तो प्रथमानुपात बोला है तो पहले स्थान पर मानिए x को। ऐसे ही होता है चतुर्थानुपात, यानी कि प्रथमानुपात की तरह ही इसको करेंगे। आपको दे दिया गया मान लीजिए x बटा वाई या x अनुपात y समानुपात a अनुपात b, तो यहाँ पर चौथे नंबर पर जो संख्या है उसी को कहेंगे चतुर्थानुपात, यानी कि b का मान अगर आपको निकालना है तो उसी को चतुर्थानुपात बोलेंगे। कैसे निकाल सकते हैं, प्रोसीजर वही है, बटा है ना, समानुपात को बराबर लिखेंगे। तो b का मान निकालना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करके b बराबर ए वाई बटे एक्स, एक्स यहाँ बटे में आ गया, तो ये जो मान है वो b का आ गया, इसी को हम कहेंगे चतुर्थानुपात। सवाल कैसा बनता है, मान लीजिए आपसे कहा गया चार, छह और बारह का हमको निकालना है चतुर्थानुपात, तो चतुर्थानुपात अगर पूछा है तो चौथे स्थान पर मानिए, और अगर प्रथमानुपात पूछा होता तो हम क्या कर रहे थे, पहले स्थान पर x को मान रहे थे। बस आपको यही ध्यान रखना है। बाकी प्रोसीजर सेम है, अनुपात समानुपात और अनुपात ये लगा दीजिए, अनुपात को बटे समानुपात को बराबर, इस तरह से हम सॉल्व करेंगे। चलिए, तो x की वैल्यू यहां पर सॉल्व करने पर आ जाएगी बारह गुणे छह बटा चार, है ना। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके हमने यहाँ से x का मान निकाल लिया, तो जो भी है चतुर्थानुपात आपको यहाँ से मिल जाएगा। नंबर सात पर है मध्यानुपात। अब ये क्या होता है, मध्यानुपात नाम से स्पष्ट है, मध्य है ना। जैसे वहां प्रथम स्थान पर था प्रथमानुपात में, चतुर्थानुपात में चौथे पर, मध्यानुपात में मध्य पर, लेकिन वहां टोटल कितनी होती थी, चार संख्याएं होती थी। अब चार का मध्य तो कुछ हो नहीं सकता, इसलिए यहां सब कुल होंगी तीन संख्याएं। मान लीजिए आपको दिया है x अनुपात y अनुपात z, ठीक है ना, ये तीन संख्याएं हैं, आपको वितत अनुपात में लिखी जाएंगी। वितत अनुपात क्या होता है हम इससे पहले पढ़ चुके हैं। अब इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, x अनुपात y को हम लिख सकते हैं x बटा y, और y अनुपात z को लिख सकते हैं y बटा z। इसको सॉल्व करेंगे तो यहां पर आपको मिल जाएगा y स्क्वायर बराबर एक्स जेड क्रॉस मल्टीप्लाई पर, देन y की वैल्यू हो जाएगी अंडर रूट एक्स जेड। तो ये जो मध्य की संख्या है इसका मान निकालना ही कहलाता है मध्यानुपात। तो यहाँ मध्यानुपात क्या आ गया, अंडर रूट एक्स जेड, यानी कि दी गई दोनों संख्याओं का गुणा करके वर्गमूल ले लीजिए। क्वेश्चन कैसा बनता है इस पर वो देखिए। जैसे कि मान लीजिए आपसे पूछा गया सोलह व नौ का मध्यानुपात ज्ञात कीजिए, तो तीन में से दो संख्याएं दी गई हैं, तीसरी आपसे पूछी गई है, तो हम कैसे करेंगे सॉल्व। सोलह अनुपात मध्यानुपात हमको निकालना है, हमने मान लिया x है संख्या और अनुपात नौ, वितत अनुपात में लिख लेंगे तीनों को, और इसको हम जब सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, सोलह बटा एक्स बराबर एक्स बटा नौ, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे एक्स बराबर सोलह गुणित नौ, देन एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, अंडर रूट सोलह गुणित नौ। तो जब वर्गमूल लेंगे, सोलह का वर्गमूल चार और नौ का वर्गमूल तीन, यानी कि चार तीन बारह। तो ये क्या आ गया, मध्यानुपाती आ गया सोलह व नौ का, है ना। चाहो तो आप ये फॉर्मूला भी दिमाग में याद रख सकते हो। क्या करना है, दी गई संख्याओं का गुणा करके सीधा वर्गमूल ले लीजिए, आपको आंसर मिल जाएगा। तो मध्यानुपाती आपको समझ में आ गया।
अगला देखें तृतीयानुपाती। मध्यानुपाती की तरह ये भी है, इसमें भी तीन ही संख्याएं होती हैं और जो तीसरे नंबर पर होती है वो आपसे पूछी जाएगी। जैसे कि यहाँ पर तीसरे नंबर पर इसका मान निकालना ही कहलाएगा तृतीयानुपाती। तो ये भी वितत अनुपात में लिखा जाएगा। इसको जब हम सही आ, लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, x बटा वाई बराबर वाई बटा जेड, ठीक है ना। लेकिन इस बार y का मान नहीं, यहाँ z का मान, तीसरे स्थान वाली संख्या का मान निकालना है क्योंकि तृतीयानुपात लिखा हुआ है इसीलिए। तो जब हम क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व करेंगे तो z बराबर y वर्ग बटे x, है ना, तो y वर्ग बटा x, तो ये क्या आ गया हमको तृतीयानुपाती मिल गया। क्वेश्चन कैसा बनेगा, जैसे हम एग्जाम्पल यहाँ पर देखें, हमसे मान लीजिए कहा गया कि पांच व तीन का तृतीयानुपाती ज्ञात कीजिए, तो कैसे निकलेगा, पांच अनुपात तीन और जो तीसरे स्थान पर पूछा गया है आपसे तृतीयानुपात, मान लीजिए उसको x, इसको लिखेंगे हम पांच बटा तीन बराबर तीन बटा एक्स, है ना, बीच वाली जो है वो दोनों बार रिपीट हो जाएगी यहाँ पर, और इसको सॉल्व करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई करके, देन एक्स बराबर हो जाएगा तीन त्रिका नौ बटे में आ जाएगा पांच, तो नौ बटा पांच या दशमलव में जो भी आप यहाँ से इसको सॉल्व करके, तो मेथड आपको यहाँ से क्लियर हो गया होगा तृतीयानुपात कैसे निकालना है। तो प्रथमानुपात और चतुर्थानुपात में दोस्त होती हैं चार चार संख्याएं, है ना, चार चार संख्याएं होंगी, चार में से आपको तीन सवाल में दी जाएंगी और चौथी पूछी जाएगी। अगर प्रथमानुपाती पूछा जाता है तो आप पहले स्थान पर एक्स मानेंगे और चतुर्थानुपाती पूछा जाता है तो आप चौथे स्थान पर एक्स मानेंगे। लेकिन मध्यानुपात और तृतीयानुपात में क्या होती है, तीन तीन संख्याएं होती हैं। अगर आपसे मध्यानुपाती पूछा गया मतलब बीच की संख्या पूछी गई है, और तृतीयानुपाती पूछा गया है मतलब आपसे लास्ट की संख्या पूछी गई है। तो ये जो चारों हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में इनसे क्वेश्चन जरूर आता है। इसके बाद जो तीनों हैं वो बिल्कुल सिंपल हैं। जैसे कि हम कहें योगानुपात की अगर हम बात करें अगले नंबर पर, तो योगानुपात बिल्कुल सिंपल है। जैसे कि आपको दिया गया अगर संख्याएं, जैसे आपको दिया गया x बटा वाई बराबर ए बटा बी, है ना, ये हम स्टैंडर्ड संख्या मान रहे हैं, मतलब इस, इनकी x, y और ए बी की कोई भी वैल्यू हो सकती है, तो समझने के लिए यहाँ इस तरह का माना जा रहा है। तो योगांतरानुपात, योगानुपात की बात की जा रही है तो स्पष्ट है योग, है ना, यानी कि जोड़, प्लस करेंगे तो क्या प्लस होगा, इसमें आपको डायरेक्ट याद रखना है कि हर जो है वो अंश में आप यहाँ प्लस कर दीजिए दोनों तरफ, यानी कि x plus y upon y बराबर a plus b upon b। तो ये जो चेंज करने के बाद क्या हुआ, ये दोनों का जो अनुपात है वो बराबर ही रहेगा। हर को क्या किया यहाँ अंश में जोड़ दिया। अब ऐसा क्यों होता है वो समझ लीजिए, क्योंकि योगानुपात नाम से स्पष्ट है ना, तो हम क्या करते हैं दोनों तरफ प्लस वन कर देते हैं। अगर आप एक जोड़ोगे ना तो क्या होगा, y आप एलसीएम लोगे तो यहाँ हो जाएगा y का वन में मल्टीप्लाई होगा y प्लस एक्स, तो simple x plus y upon y, a plus b upon b। आप उल्टा भी लिख सकते हो उसको, आप लिख सकते हैं x upon x plus y और आप क्या लिख सकते हैं a upon a plus b, है ना, या इसको भी पलट दीजिए आप y upon x plus y और a upon a plus b। इसको हम पलट सकते हैं किस नियम से, व्युत्क्रमानुपात के नियम से। आप इसको क्या लिख सकते हो, y upon x plus y then b upon a plus b. तो इस तरह के कई एक सारे चेंज किए जा सकते हैं, है ना। तो बिल्कुल सिंपल है, योगानुपात में क्या करना है, हर को अंश में जोड़ देना है दोनों तरफ, ठीक है ना। तो ये हो गया योगानुपात। तो अगला जो है वो है अंतरानुपात। जैसे उसमें योग हो रहा था, यहाँ अंतर होगा, यानी कि x अपॉन वाई बराबर ए अपॉन बी को आप क्या लिख सकते हैं, x minus y upon y is equal to a minus b upon b, है ना। कैसे आएगा, दोनों तरफ आप माइनस वन माइनस वन करेंगे तो इस तरह से आपको ये वैल्यू मिल जाएगी। तो इसको हम कहते हैं अंतरानुपात। जब अंतर हो जाए क्या करना है, हर को अंश में से घटाना है। और यहाँ स्पष्ट है योगांतरानुपात, तो योग भी है और अंतर भी है, यानी कि अगर इसी संख्या को योगांतरानुपात से लिखा जाता है तो आप कैसे लिखेंगे, x plus y upon x minus y बराबर a plus b upon a minus b, है ना। योग भी हो गया और अंतर भी होगा, ऊपर योग कर दिया नीचे अंतर कर दिया। आप चाहें तो ऊपर अंतर और नीचे योग भी कर सकते हैं, लेकिन दोनों तरफ आपको सेम पैटर्न ही लगाना पड़ेगा। अगर इस तरफ ऊपर योग है तो इस तरफ भी ऊपर योग, ठीक है ना, और अगर इस तरफ ऊपर माइनस करते हैं तो इस तरफ भी ऊपर माइनस करना पड़ेगा। आप दोनों तरफ सेम पैटर्न फॉलो कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, अनुपात यहाँ पर तब भी बराबर ही रहेगा। तो यहाँ पर हमने अनुपात के ग्यारह प्रकार पढ़े, उम्मीद है आपको ये सभी समझ में आए होंगे और काफी कुछ इसमें सीखने को मिला होगा। अगर आप इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहते हैं तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और उसके नजदीक जो बेल आइकन है उसे क्लिक कर लें, ताकि इसी तरह के Maths और आपको करंट अफेयर की वीडियो आपको तुरंत मिलते रहे, उनका अपडेट मिलता रहे। वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए। Thank you, good bye.